नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का द Krishna classes में। तो दोस्तों ताज़ा खबर आई है, रिजल्ट आया है दोस्तों एजुकेशन डिपार्टमेंट में, और ये रिज़ल्ट जो है ये डीएलएड का रिज़ल्ट है दोस्तों। अभी तक इसका एग्ज़ाम हुआ था दो तीन महीने पहले, तो आज इसका रिज़ल्ट आ चुका है। सभी चयनित अभ्यर्थियों के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों, और जितने भी आपके आसपास जिन्होंने फॉर्म भरा था उन तक वीडियो शेयर करें, जिससे कि उन व्यक्तियों को पता चले उनका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये आप सभी का मैं बता देता हूँ, यहाँ पे प्रत्येक ज़िले के लिए पचास बच्चों का सिलेक्शन होना था और चयन सूची आई है। इसको देखते हैं हम किस प्रकार से है। ये विज्ञानोत्तर वर्ग का है, साइंस वाले हैं यहाँ पे दोस्तों। अब ये ज़िले वाइज है या नहीं, ये दोस्तों जिसके मार्क्स ज़्यादा है शायद उस तरह से इसका चयन किया गया है, क्योंकि चमोली के बाद टिहरी फिर अल्मोड़ा, तो मार्क्स के आधार पे यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। तो जो टॉपर है, टॉपर के मार्क्स यहाँ पे एक सौ बयासी नंबर आपको दिखाई दे रहे होंगे, सूरज सिंह। और बहुत बहुत बधाई हो दोस्तों डीएलएड चयनित अभ्यर्थियों के लिए, क्योंकि अब आज तक जितने भी डीएलएड पास किए हैं वो फिफ्थ तक के टीचर तो बन ही जाते हैं। अभी तक यही चल रहा है, दो साल का इनका डाइट होता है। तो आगे अगर कोई इच्छुक अभ्यर्थी हो तो अपडेट आती रहेगी। अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, आगे भी हम बताते रहेंगे। उत्तराखंड में एजुकेशन डिपार्टमेंट में भर्तियाँ, बीएड, डीएलएड, इससे संबंधित संबंधित जानकारी भी आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों देखते हैं, यहाँ पे हमारे एक मित्र भी है जिनका डीएलएड में एग्ज़ाम था, तो अगर उनका सिलेक्शन हुआ है तो हम सर्च करते हैं उनका नाम। अच्छी खबर है दोस्तों, अभी लाइव है। अभी तक हमें जैसे ही हमारे को यहाँ पे न्यूज़ मिली थी कि डीएलएड का रिज़ल्ट आया है तो हमने बनाया, लेकिन अभी ध्यान आया कि आसपास हमारे भी मित्र है तो उनका रिज़ल्ट देखते हैं। सचिन नाम है उनका, तो सर्च करते हैं। सचिन नहीं, सचिन है लेकिन सोमपाल सिंह फादर ये नहीं है। तो यहाँ पे देखते हैं सचिन संजवान, नहीं ये भी नहीं है। और सचिन, हाँ, सन ऑफ जीवराम, बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे उनका सिलेक्शन हो चुका है और काफ़ी अच्छी खुशखबरी है, बधाई है उनके लिए भी कि उनका सिलेक्शन हो चुका है इसमें। इसी प्रकार से आप सभी भी अपना नाम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और उनका सिलेक्शन हो गया होगा जितने आपके आसपास में मित्र हैं। और अगर आपको दोस्तों ये जो पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप टेलीग्राम लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड हो जाए, उसमें आपको पीडीएफ दे दी जाएगी। आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं पीडीएफ के लिए, आपको टेलीग्राम में ही इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। एक बार फिर से दोस्तों सभी का धन्यवाद तथा जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। जय हिंद दोस्तों।